लोकसबाचुनाव नजदीक आ गए हैं सूबे की जानी मानी पार्टी कॉंग्रेस और विजेपी ने इस लोकसबाचुनाव को लेकर सतक हो गई है अनाज़ा लगाया जा सकता है कि इस से लोकसबाचुनाव यह लोकसबाचुनाव अपरेल महीने के शुरुआती दिनों में हो सकते हैं बताया जा रहा है कि सबी राजनितिक दलों ने लोकसबाचुनाव के रंडीती टैकर ली है इसके साथ लोकसवाचुनाव को मद्य नज़र रखते हुए वित मंत्रे निर्मला सीता रमन ने आज बज़ट पेश किया है इस दोरान उन्होंने 58 मिनिट लंबा भाशन भी दिया इसके साथ ये अंतरिम बज़ट है क्योंकि ये है लोकसवाचुनाव नज़दी का गए है इसके साथ चुनाव होने के बाद पहला बज़ट जुलाई में पेश हो सकता है हरवार की तरह भी इस बजट में परंपरा को बनाए रखने के लिए लोकसभा चुनावगी घोशना नहीं की दरहसल अंतरिम बजट में किसी तरह की लोकल भावन घोशना इन नहीं की जाती है और इस परंपरा को इस बजट में भी बनाए रखा है इस बजट में विट मंतरी ने बताया कि 10 साल में इंकम टेक्स कलेक्शन 3 गुना भढ़ गया है मैंने टेक्स रेट में कटोती की है 7 लाग की आए वालों को कोई कर दे नहीं है 2025-2026 तक घाटों को और कम करेंगे मंतरी ने बताया हमारी सरकार स्वाइकल कैंसर के वेक्स्टिनेशन पर ध्यान देगी इसके साथ इवित मंतरे निर्मला सीतरमर ने कहा पीएंप जंधन योजना के तैट आदिवासी समास तक पहुंचना है विशेश जनरातियों के लिए विशेश योजना लेकर आए है इंफरस्ट्रक्शर विकास में तेजी आई है सरकारी योजना ये जंता तक पहुंच रही है हर घर्जल योजना से पानी पहुंचाया जा रहा है तीन हजार नई आई टी आई खोले गए है चोवन लाक युवाओं को प्रेश्टिक्षित किया गया है ऐसे जनता की भलाई के लिए बहुत से कारिये किये गए है और भविशे में ये जारी रहे गए संसद में बज़ट पेश किये जाने से पहले संसद भवन में ही कैबिनेट की मिटिंग जारी की गई प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी ने इसके अद्रिक्षाता की इसके साथ बज़ट को मंजूरी दिना आने के लिए वित मत्री निर्मला सीतरामन कैबिनेट मिटिंग से पहले राश्टर पति भवन पहुंची थी वहाँ बज़ट को मंजूरी देने के बाद राश्टर पति ने निर्मला सीतरामन का मुँ मिठा कराया जनता दर्बान यूज में फिलहाल के लिए इतना ही